Welcome to StudiniX. StudiniX पे मैं Santosh sir आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम number system का Part 4 पढ़ेंगे। इससे पहले हमने Part 3 तक इस चैनल पे डाल रखा है, प्लस उससे संबंधित हमने प्रैक्टिस सेट भी डाला है जो हमारे टेलीग्राम चैनल StudiniX पे मिल जाएगा। जो हमारा यूट्यूब का चैनल है वही हमारा टेलीग्राम का चैनल है, तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा और जो भी प्रैक्टिस सेट डाला गया है उसको सॉल्व कर लीजिएगा। जो भी क्वेश्चन आएगा हमें कमेंट करिएगा। आज हमारा जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। इससे संबंधित हम आज तो टॉपिक चलेगा, उसके बाद इससे संबंधित हम एक प्रैक्टिस सेट आपको देंगे जो आपके टेलीग्राम चैनल पे हमारे मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन आपकी ब्लैक बोर्ड पे लिखा हुआ है। पहले इसको सॉल्व करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। देखिएगा क्वेश्चन क्या है, एक संख्या में जब 80 से भाग दिया जाता है, ठीक है, तो शेषफल 20 प्राप्त होता है। एक संख्या में जब 80 से भाग दिया जाता है तो शेषफल 20 प्राप्त होता है। जब उसी संख्या में, ठीक है, जब उसी संख्या में 16 से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्या प्राप्त होगा, यही पूछा है। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप लोग कर लिए होंगे तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो देखिए फ्रेंड्स जब भी ऐसा क्वेश्चन रहे तो बस इसमें देखिए ध्यान दीजिए। क्या ध्यान देना है, देखिए यहाँ पे शेषफल आपको प्राप्त हो रहा है कितना, 20। उसके बाद क्या कर रहा है आखिरी में, उसी संख्या से, ठीक है, उसी संख्या में, उसी संख्या में 16 से भाग दिया जाए, मतलब संख्या वही है, हम क्या कर रहे हैं 16 से भाग देंगे। तो अगर वह संख्या वही है तो अगर ये 20 शेषफल बढ़ रहा है तो ये भी से, 16 से कटेगा, ठीक है, क्योंकि उसी संख्या में मान लेते कोई संख्या यक्स है प्लस और 20 पूरा, यानी पूरी संख्या क्या हो जाएगी, ये पूरी संख्या आपकी हो जाएगी, ठीक है। उसी संख्या में कह रहा है अगर 16 से भाग दें तो क्या प्राप्त होगा, शेषफल क्या प्राप्त होगा, ठीक है। तो यही हमारी संख्या है, अब इसमें 16 से भाग देंगे। तो देखिए फ्रेंड जब भी ऐसा क्वेश्चन रहे तो हम क्या करेंगे, इसको ना करके हम केवल 20 में भाग देंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी तो उसी संख्या में है। तो 20 से भाग दीजिए 16, 20 में भाग दीजिए 16 से, ठीक है। तो 16 से करेंगे, देखिएगा 16 करने में 16, यानी यहाँ पे आ जाएगा 16, और यहाँ पे देखिए 2 में से 1 जाएगा तो यहाँ पे 10 हो जाएगा, 10 में से चार, 6 जाएगा, 4 बचेगा, ठीक है। और ये यहाँ पे एक एक कट जाएगा, यानी हमारा शेषफल क्या आ जाएगा, 4 आ जाएगा, शेषफल आपका 4 आ जाएगा, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। देखिए बस फ्रेंड्स ध्यान रखने की बात यही है कि देखिएगा एक संख्या में, ठीक है, 80 से भाग देना जा रहा है, 80 से भाग दिया जाता है तो शेषफल 20 प्राप्त होता है। उसी संख्या में, ठीक है, जब 16 से भाग दिया जाएगा तो शेषफल कितना प्राप्त होगा यही पूछेगा। तो ये जो हमारा 20 है, यहाँ पे जो ये 20 है, तो मान लेते कोई संख्या यक्स है प्लस इसमें ये जो बीस है इसी में तो शामिल है, ठीक है। तो ये हमारी पूरी संख्या हो गई। तो अब जब इस यक्स को में भाग देते हैं, ठीक है, उसके बाद ये जो बीस है उसमें क्या करेंगे हम सोलह से भाग दे देंगे, क्योंकि ये भी तो संख्या उसी में शामिल है। तो जब सोलह से इसको भाग देंगे जो आएगा वही हमारा हो जाएगा शेषफल, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ ही गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू के पास। देखिएगा आपके ब्लैक बोर्ड पे आ चुका है, इसको सॉल्व करिए, बताइए फ्रेंड्स जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा, क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, एक से दो सौ के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो तीन से विभाज विभाजित होती हैं लेकिन सात से नहीं। ये कह रहा है एक से दो सौ के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो तीन से विभाजित होती हैं लेकिन सात से नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप लोगों ने कर लिया है तो अच्छी बात है, नहीं तो हम करते हैं। देखिएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन में यही कह रहा है कि एक से दो सौ के बीच ऐसी संख्या बताइए जो तीन से विभाज्य है लेकिन सात से नहीं है, ठीक है। तो अब देखिए मान लेते हैं हमारा यहाँ पे लिखेंगे दो सौ, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, तीन से डिवाइड करेंगे, तो दो दो छक तीन छक अट्ठारह, तीन छक क्या हो जाएगा अट्ठारह। अब देखिएगा अब बीस से अब यहाँ पे एक आ जाएगा, इससे उधार लेगा तो ये हो जाएगा दस, दस में से आठ जाएगा दो, और यहाँ पे एक एक कट जाएगा, फिर जीरो बटेगा, तीन छक अट्ठारह, ठीक है। तो ये भी तीन छक अट्ठारह हो जाएगा। अब यहाँ पे फिर दो बच रहा है, ठीक है। तो ये हमारा शेषफल हो जाएगा। ये अगर दो से भी डिवाइड करेंगे तो तीन से डिवाइड करेंगे तो हमारी कितनी संख्या होंगी, छाछठ संख्या होंगी। अब क्या कह रहा है कि सात से डिवाइड करने पर, यही कह रहा है ना क्वेश्चन में, यही कह रहा है, लेकिन सात से नहीं है, यानी विभाजित तीन से है लेकिन सात से नहीं है। तो अब देखिए क्या करेंगे, अब इक्कीस सात त्रिक क्या होता है इक्कीस, अब इक्कीस से क्या करेंगे दो सौ को डिवाइड करेंगे, ठीक है। इक्कीस को इक्कीस से इक्कीस से दो सौ को डिवाइड करेंगे। क्यों डिवाइड करेंगे, क्योंकि हमें ये पता करना है तीन से विभाजित हो, वह हमें वह संख्या पता करनी है जो तीन से विभाजित हो लेकिन सात से नहीं हो, हमें यही संख्या पता करनी है, ठीक है। तब क्या करेंगे, यहाँ पे इक्कीस से डिवाइड करेंगे दो सौ को। तो देखिएगा फ्रेंड्स अब ये करते हैं तो देखिएगा इक्कीस नवा ले जाएंगे तो इक्कीस नाइन करने में नौ करने में नौ हो जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है, एक सौ नवासी आ जाएगा। आप क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो दस में से नौ जाएगा तो यहाँ पे बचेगा क्या एक, उसके बाद यहाँ पे नौ में से, यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड्स नौ में से आठ जाएगा तो क्या बचेगा एक, और ये हमारा कट जाएगा, ठीक है। यानी सात से डिवाइड होने वाली संख्या कितनी है, नौ है, ठीक है। अब ये पूछ रहा है कि कौन ऐसी संख्या है जो सात से तो डिवाइड, तीन से डिवाइड हो रही है लेकिन सात से नहीं है। तो अब सिंपली क्या करेंगे, ये जो हमारा छाछठ है इसमें से नौ को माइनस कर देंगे। तो चलिए माइनस कर देते हैं। तो हमारा देखिए सोलह में से नौ गया सात आ गया और यहाँ पे पाँच आ जाएगा, यानी सत्तावन ऐसी संख्या होंगी जो तीन से डिवाइड होंगी लेकिन सात से नहीं होंगी, लेकिन सात से नहीं होंगी, ठीक है। तो यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो आई होप ये भी क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के पास। देखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री, दो संख्याओं का गुणनफल नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर है तथा बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल पंद्रह है, संख्याओं का योग बताइए। देखिए फ्रेंड्स, दो संख्याओं का गुणनफल नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर है, ठीक है, और क्या कर रहा है, बड़ी संख्या में छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल कितना प्राप्त हो रहा है, पंद्रह प्राप्त हो रहा है। तो इनका योग क्या होगा, संख्याओं का योग क्या होगा, यही पूछ रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मान लेते पहली संख्या यक्स और गुणे में वाई, क्योंकि दोनों का गुणनखंड पूछ रहा है, तो दोनों का गुणनफल कितना दिया है, नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर, यही दिया है, ठीक है। तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। उसके बाद देखिए बड़ी संख्या, तो मान लेते हैं यक्स को बड़ी संख्या और वाई को मान लेते हैं छोटी संख्या, ठीक है। आप क्या करेंगे, बड़ी संख्या में छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल कितना आ रहा है, पंद्रह। तो बड़ी संख्या यक्स है में छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल पंद्रह आ रहा है, यही कह रहा है। उसके बाद देखिए अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा हो जाएगा कितना, देखिएगा यक्स इक्वल इक्वल टू हो जाएगा पंद्रह वाई हो जाएगा। अब यहाँ से क्या करेंगे, यक्स का मान यहाँ पे रखेंगे, यहाँ से यक्स का मान उठाएंगे और इसमें रखेंगे। तो अब देखिए यक्स की जगह पे पंद्रह वाई रखे, तो पंद्रह y multiply y equal to नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर। अब क्या करेंगे, इसको पंद्रह से काटिए तो पंद्रह छक्का नब्बे हो जाएगा, तीन बचेगा तो ये हो जाएगा सैंतीस, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, फिर पंद्रह दूनी तीस हो जाएगा, फिर बचेगा क्या, सात बच जाएगा, तो पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वाई वाई का मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा वाई स्क्वायर, ठीक है। तो वाई स्क्वायर की वैल्यू छः सौ पच्चीस है, छः सौ पच्चीस है। अब यहाँ से वाई की वैल्यू निकालेंगे तो इस किसका स्क्वायर है, पच्चीस का, पच्चीस का स्क्वायर होता है, ठीक है। अगर इस पर स्क्वायर हटाएंगे तो इस पर रूट हो जाएगा, तो अगर इस पर रूट करते हैं तो इसकी रूट की वैल्यू क्या आ जाती है, पच्चीस आ जाती है, ठीक है। यानी y की वैल्यू आपकी पच्चीस आ गई। अब यहाँ से क्या करेंगे, चाहे इसमें रखिए चाहे यहाँ पे यहीं पे रख दीजिए y की वैल्यू, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इसी में रख देते हैं।
अब देखिए y की वैल्यू यहाँ पे रखेंगे तो x इक्वल टू पंद्रह मल्टीप्लाई पच्चीस, ठीक है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस के पाँच हो जाएगा, हासिल बारह बचेगा। पच्चीस करने में पच्चीस, तो पच्चीस इसमें और काउंट कर दीजिए तो हो जाएगा सात, और ये हो जाएगा कितना तीन, यानी आपका आ जाएगा तीन सौ पचहत्तर। एक्स की वैल्यू आपकी आ गई तीन सौ पचहत्तर, वाई की वैल्यू क्या है पच्चीस है। आप पूछ रहा है इनका योग क्या होगा, तो सिंपली क्या कर दीजिए तीन सौ पचहत्तर प्लस पच्चीस, ठीक है, क्योंकि ये हमारा क्या है एक्स प्लस वाई का योग है, तो हो जाएगा हमारा चार सौ, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। यही पूछा था तो यही हमारा हो जाएगा आंसर। तो आई होप ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं इसके next question, question number four, वो भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से सॉल्व करिएगा फ्रेंड्स, तुरंत सॉल्व करिए, तुरंत। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर में यही कह रहा है, दो संख्याओं को तैंतीस से अलग अलग भाग देने पर शेष क्रमशः इक्कीस तथा अट्ठाईस प्राप्त होते हैं। यदि उन दोनों संख्याओं के योगफल को, ठीक है, तैंतीस से भाग दिया जाए तो शेषफल प्राप्त क्या होगा, ठीक है। यही क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि उन दोनों संख्याओं के योग को तैंतीस से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या प्राप्त होगा। तो देखिए फ्रेंड, सिंपली जैसे हमारा पहला क्वेश्चन था उठी उसी टाइप का क्वेश्चन है, पहला या शायद दूसरा क्वेश्चन था, दूसरा था, ठीक है, तो उसी टाइप का क्वेश्चन है। तो इसको कैसे करेंगे आप लोगों को पता है। मान लेते हैं पहली संख्या यक्स है, ठीक है, और दूसरी संख्या वाई है। क्वेश्चन नंबर फोर, पहली संख्या यक्स और दूसरी संख्या वाई है। इसको अगर तैंतीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो इक्कीस आ रहा है, और इसको तैंतीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ रहा है, अट्ठाईस आ रहा है, ठीक है। आप क्या करेंगे, ये इसको हम तैंतीस से मल्टीप्लाई किए हैं, आप क्या कर रहे हैं इनका योग, तो अगर इनका भी योग करेंगे तो इसका भी योग करेंगे, ठीक है। तो <clears throat> तैंतीस से मल्टीप्लाई करेंगे, सॉरी तैंतीस से मल्टीप्लाई करेंगे इनका योग तो क्या आएगा, यही पूछ रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप सिंपली क्या करिए, इन दोनों का योग करिए, तो योग करेंगे तो हमारा हो जाएगा नाइन फोर हो जाएगा, क्या हो जाएगा नाइन और फोर। अब क्या करेंगे, इसको तैंतीस से डिवाइड करेंगे, जो आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो तैंतीस करने तैंतीस, तो यहाँ पे देखिए तैंतीस, यहाँ पे छः आ जाएगा, यहाँ पे एक, तो यही आपका हो जाएगा शेषफल, यही पूछा है तो यही हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। बस क्वेश्चन को एक बार समझ जाइए, आप आसानी से कर लेंगे। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। आप इसी सीक्वेंस में बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के पास, जो लगातार एग्जामों में पूछा गया है। ये आपके एग्जाम में आया हुआ था, एसएससी के एग्जाम में, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा।
भाग के किसी प्रश्न में भाजक, भाजक क्या है, भाजक कि यहाँ पे इसकी वैल्यू दिया है, मतलब इसका प्रतीक डी दिया है, ठीक है। भागफल क्यू है, भागफल क्या है, भाग फल क्यू, ठीक है, से दस गुना है, यानी भाजक क्या है, भागफल से दस गुना है, यानी इसका भाजक क्या है, दस गुना है, ठीक है। उसके बाद क्या करा है, गुना है, और शेष आर से पाँच गुना है, यानी भाजक क्या है, शेष आर से, शेष फल इसको माना है आर से कितना गुना है, पाँच गुना है, ठीक है। उसके बाद आर की वैल्यू क्वेश्चन में आपको दिया है छियालीस, आर की वैल्यू छियालीस दिया है, ठीक है, यही दिया है। उसके बाद पूछ रहा है तो भाज्य क्या होगा, तो भाज्य बताइए क्या होगा। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन में यही कहा है कि अब देखिए सभी का प्रतीक दिया है, तो यानी भाजक, भाजक क्या है, भागफल का, यानी बराबर करके भागफल यानी क्यू का दस गुना है, ठीक है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स और आर देखिए, फिर यहाँ पे भाजक आर का कितना है, पाँच गुना है, ठीक है, यही क्वेश्चन में मेंशन है। उसके बाद क्या रहा है, यहाँ पे आर की वैल्यू छियालीस दिया है, तो यहाँ पे डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे रखेंगे छियालीस मल्टीप्लाई पाँच, तो इसको मल्टीप्लाई करिए तो हो जाएगा पाँच छक तीस के जीरो, पाँच चौके बीस, तीन तेईस, यानी दो सौ तीस आ गया। कितना आ गया, दो सौ तीस आ गया आपका भाजक, जो हमने डी माना था ये भाजक है, तो भाजक आपका दो सौ तीस आ गया। उसके बाद अगर भाजक दो सौ तीस आ गया है, ठीक है, तो भागफल के दस गुना है, तो यहाँ पे दो सौ तीस रखेंगे, उसके बाद क्यू मल्टीप्लाई दस, ठीक है, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी क्यू आ जाएगा कितना, तेईस आ जाएगा, क्यू आ जाएगा आपका तेईस, यही आ गया। उसके बाद देखिए फ्रेंड, भाजक आपका, भागफल आपका आ गया तेईस और भाजक आपका दो सौ तीस है। उसके बाद आर की वैल्यू यानी शेषफल आपको दिया ही है छियालीस। उसके बाद क्वेश्चन में भाज्य पूछ रहा है, तो भाज्य बराबर क्या होता है बताइए, भाज्य बराबर होता है आपका भाग, भाजक, भाज्य बराबर होता है भाजक मल्टीप्लाई भागफल, भागफल और प्लस क्या होता है, शेषफल, यही होता है ना।
शेष फल, ठीक है, क्या होता है शेषफल। अब देखिए सभी की वैल्यू रख दीजिए, तो यहाँ पे देखिए भाजक क्या है, यहाँ पे 230 मल्टीप्लाई भाज्य क्या है, भागफल क्या है 23 है, प्लस छियालीस। अब सिंपली क्या करिएगा, इन दोनों का 23, यहाँ पे देखिएगा 230 और 23 का मल्टीप्लाई करके और यहाँ पे 46 को काउंट कर दीजिएगा। तो अगर आपको मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ पे हो जाएगा 500, क्योंकि तेईस और तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस, और यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, प्लस छियालीस क्या कर देंगे, इसमें काउंट कर देंगे। तो चलिए काउंट करते हैं, तो काउंट करेंगे तो छः नौ चार तेरह, नौ चार तेरह की तीन हासिल एक तीन, यहाँ पाँच, यानी आपका भाज्य क्या जाएगा पाँच हज़ार तीन सौ छत्तीस, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो आई होप ये सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। इससे संबंधित आपको प्रैक्टिस सेल सुबह में या शाम में आपको मिल जाएगा, उसको सॉल्व करिएगा, ठीक है। आपका ये लेक्चर कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लेक्चर में बस इतना ही, कल हम बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लेके आने वाले हैं, तो फ्रेंड्स उसको भी वॉच करिएगा। आपको बता दें कॉन्सेप्ट यही रहेगा कि अगर बीच में देखिएगा कोई भी नंबर दे रहा है, जैसे टू थ्री बीच में यक्स फाइव सिक्स, ठीक है, वाई ऐसे करके देगा, उसके बाद ग्यारह से बारह से आठ से विभाज्य करेगा, तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे कल के वीडियो में देखेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, कल हम ज़रूर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।